Global Bharat news पर एक बार फिर से लेकर हाजिर है प्रतापगढ़ जिले की दिन भर की बड़ी खबरें। खबरों की शुरुआत करें इससे पहले आप सभी से गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक Global Bharat news को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लें, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहें।
देर न करते हुए करते हैं पहली बड़ी खबर। खबर Pratapgarh से है, जहां उदयपुर की घटना पर Raja bhaiya ने कठोर कार्रवाई करने की मांग की है। बता दें कि जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja bhaiya ने उदयपुर की घटना को आतंकवादी वारदात करार देते हुए कड़ाई से निपटने का मशविरा दिया है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि उदयपुर की पैशाचिक घटना कोई सामान्य हत्याकांड नहीं है, ये पूरी तरीके से एक आतंकवादी वारदात है। प्रदेश और देश की सरकार को भी उसी कड़ाई से इससे निपटना चाहिए। कठोर कार्रवाई केवल बयानों में नहीं बल्कि धरातल पर भी दिखनी चाहिए। पूरा देश स्तब्ध है, सबको मुखर भी होना पड़ेगा। ट्वीट के बाद से ही लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी है। बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर Pratapgarh से है, जहां अग्निपथ योजना के विरोध में रेलवे मेंस यूनियन से जुड़े हुए पदाधिकारियों ने किया प्रदर्शन। बता दें कि Pratapgarh में अग्निपथ योजना की चिंगारी धीरे धीरे अब तूल पकड़ती जा रही है। रेलवे कर्मचारियों ने नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन के बैनर तले एक आंदोलन शुरू किया है। इस दौरान कर्मचारी यूनियन कार्यालय पर एकत्रित होकर नारेबाजी किए। अग्निवीर योजना का विरोध लगातार बढ़ता जा रहा है। इसकी आंच अब Pratapgarh में भी पहुंच गई है। नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन शाखा Pratapgarh ने रोक के बावजूद जोरदार तरीके से प्रदर्शन किया। पुलिस फोर्स के सामने कर्मचारियों ने जमकर नारेबाजी की। बाद में इस आशय का ज्ञापन स्टेशन अधीक्षक को कर्मचारियों ने सौंपा। इस आंदोलन की अगुवाई अध्यक्ष मोहम्मद शरीफ ने किया। इस बाबत शाखा मंत्री अनिल शुक्ला ने बताया कि सरकार की अग्निवीर योजना नौजवानों के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। यूनियन के केंद्रीय नेतृत्व के आह्वान पर देश भर में विरोध में आजकल प्रदर्शन शुरू हुआ है। इस मौके पर ओपी राव समेत अन्य कर्मचारी मौजूद रहे। बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर Kunda इलाके से, जहां समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष Chhavinath Yadav की करोड़ों रुपए की संपत्ति को जब्त करने की कार्रवाई जिला प्रशासन ने की है। Kunda एसडीएम और सीओ भारी पुलिस बल व पीएससी के साथ डुगडुगी बजाते हुए सपा जिलाध्यक्ष Chhavinath Yadav के महाविद्यालय पहुंचे, जहां महाविद्यालय में कुर्क करने की कार्रवाई करते हुए कॉलेज, बाग, खेत, मकान समेत करोड़ों रुपए की संपत्ति को कुर्क किया गया। जिला मजिस्ट्रेट के आदेश पर यह बड़ी कार्रवाई की गई, जिसके बाद समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं में जमकर आक्रोश भी है। बता दें कि समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष Chhavinath Yadav की करोड़ों की जो संपत्तियां बुधवार को जिला प्रशासन के निर्देश पर तहसील प्रशासन ने कुर्क किया, उसमें अधिकतर की मालकिन छविनाथ की मां और पत्नी है। जमीन के साथ ही सफारी गाड़ी भी पत्नी के नाम है। जिला प्रशासन की ओर से जारी कुर्की आदेश में सपा जिलाध्यक्ष Chhavinath Yadav के पैतृक गांव स्थित जमीन की मालकिन उनकी मां शशि प्रभा है। दहगरी जमालपुर गांव स्थित जमीन भी छविनाथ की मां शशि प्रभा के नाम है। इसी गांव की भूमि पर निर्मित स्वर्गीय सुंदरलाल महाविद्यालय भूतल प्रथम तल और निर्माणाधीन द्वितीय तल के प्रबंधक Chhavinath Yadav हैं। प्रयागराज के महेंद्री प्रबंधक Chhavinath Yadav हैं, जबकि उनकी पत्नी प्रियंका के नाम उनका मकान है। छविनाथ की दोनों सफारी गाड़ी भी उनकी पत्नी प्रियंका यादव के नाम है। दिलेरगंज स्थित जमीन खेत बाग Chhavinath Yadav की मां शशिप्रभा और पत्नी प्रियंका के नाम है। इस तरह करोड़ों की संपत्ति अर्जित करने के बाद भी अधिकतर की मालकिन मां पत्नी को बनाया गया है और खुद नाम मात्र के स्वामी हैं। फिलहाल जिला प्रशासन ने जो कार्रवाई की है उसमें बताया जा रहा है कि करीब 10 करोड़ रुपए की जो संपत्तियां हैं उसे जब्त करने की और सील करने की कार्रवाई जिला प्रशासन ने किया है।
बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर प्रतापगढ़ से, जहां राजस्थान के सीएम का भाजयुमो ने फूका पुतला। बता दें कि उदयपुर में नृशंस हत्या के बाद भाजयुमो के पूर्व जिलाध्यक्ष रवि गुप्ता के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का पुतला फूका। रवि ने कहा कि दिन दहाड़े घटित घटना का जिम्मेदार गहलोत सरकार है। इस अवसर पर भाजपा जिला सह मीडिया प्रभारी सिद्धार्थ सिंह रघुवर, भाजपा मंडल अध्यक्ष अवनीश पांडे, सूरज सदर मंडल अध्यक्ष राहुल ओझा समेत तमाम पदाधिकारी मौजूद रहे। बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर महेशगंज इलाके से, जहां चोरी के अभियोग में वांछित चल रहे दो अभियुक्तों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। चोरी के माल हार्डवेयर से संबंधित विभिन्न सामान भी पुलिस ने किया बरामद। मामला महेशगंज कोतवाली इलाके के सुकुलपुर बाजार का है, जहां पुलिस ने चेकिंग के दौरान दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से चोरी के सामान बरामद किए हैं। गिरफ्तार किए गए अभियुक्तों में भूपेंद्र सिंह और प्रदीप कुमार हैं। इनके पास से ताला, पिलास, टूटी आयल, पाउच, ग्रीस आदि बरामद किया है। पुलिस के आला अधिकारियों ने बताया कि इन दोनों की काफ़ी दिनों से पुलिस को तलाश थी और इन्हें गिरफ्तार करने के बाद अब जेल भेजने की कार्रवाई की जा रही है। बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर प्रतापगढ़ से है, जहां रेल के चपेट में आने से हुई युवक की दर्दनाक मौत। मामला प्रतापगढ़ के चिलबिला रेलवे स्टेशन के पास का है, जहां रेल पटरी पार कर रहे युवक ट्रेन की चपेट में आ गया, जिसकी मौके पर मौत हो गई। बता दें कि यह घटना हरिद्वार एक्सप्रेस से हुई और मृतक बिहार के पूर्णिया जिला के रहने वाला था, जिसका नाम विनोद ऋषि बताया जा रहा है। ये पूरी घटना चिलबिला रेलवे स्टेशन के पास घटी, जिसकी सूचना मिलने के बाद पुलिस बल मौके पर पहुंची और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।